Hello students, welcome to G1 Classes. आज के इस video में हम फिर से स्टार्ट करने वाले हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान। और लूसेंट सामान्य ज्ञान का ये लेक्चर नंबर 14 है, जिसमें कुषाण वंश और गुप्त साम्राज्य को हम देखने वाले हैं। जिसमें गुप्त वंश में सारे जो गुप्त शासक हैं उनको हम देखेंगे और कुषाण वंश को कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। यहाँ पर सबसे पहले कुषाण वंश के बारे में बात कर लेते हैं। तो कुषाण वंश के लोग कहाँ के थे इसके बारे में आप जानिएगा। कुषाण वंश के लोग पश्चिमी चीन की जनजाति के थे, इसको आप याद रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन बनने में काफ़ी ज़्यादा पॉइंट मिल जाते हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। देखिए कैसे, कुषाण वंश के लोग कहाँ की जनजाति थी, तो कुषाण वंश के लोगों की जनजाति पश्चिमी चीन की थी, इसको आप याद रखिएगा। और कुषाण वंश के वास्तविक संस्थापक का नाम कुजुला कडफिसेस था। कुडुला कडफिसेस, इसको नाम को याद रखिएगा, जो वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं कुषाण वंश के। कुषाण वंश के लोगों ने अपनी जो राजधानी थी वो पहले पेशावर या फिर बोल सकते हैं पुरुषपुर को बनाई, और दूसरी राजधानी कही जाती है मथुरा। तो पहली राजधानी कुषाण जो शासक थे उनकी पेशावर या फिर पुरुषपुर, और दूसरी राजधानी मथुरा को माना जाता है। बाल विवाह की शुरुआत किस वंश के राजाओं द्वारा की गई थी? तो बाल विवाह की शुरुआत की गई थी कुषाण वंश के राजाओं द्वारा। तो कुषाण वंश के राजाओं द्वारा ही बाल विवाह की जो शुरुआत थी वो की गई। और सबसे शुद्ध सोने के सिक्के जो चलाए थे वो किस शासक ने चलाए थे? तो वो थे कुषाण वंश के शासक। कुषाण वंश के शासक ने ही शुद्ध सोने के सिक्के चलाए थे, जो कि शुद्ध सोने के सिक्के का चलन वहां से प्रचलित हुआ। बात करते हैं पहलव, तो पहलव के बाद जब कुषाण आए तब यूची और तोखरी कहलाए थे। तो यानी कि ये पहलव वंश के बाद कुषाण वंश आया, और जब कुषाण वंश के लोग यहाँ पर आए तो यूची और तोखरी कहलाए थे। और ये दो कबीले थे, एक तो यूची था, दूसरा था तोखरी। और ये दो कबीलों में यूची जो नाम का कबीला था वो पांच कुलों में बट गया था, यानी कि इसके पांच कुल बने थे और इन्हीं कुल का एक कुल माना जाता है कुषाण। ठीक है, तो यानी क्या है कि जो भी एक पहलव वंश के बाद कुषाण यहाँ पर आए थे वो दो कबीलों में आए थे, सूची और यूची और तोखरी। और यूची नाम का जो कबीला था ये पांच कुलों में बट गया था और उन्हीं में से एक कुल माना जाता है कुषाण। तो कुषाण वंश का सबसे प्रतापी राजा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तो याद रखिए कनिष्क था।
सबसे प्रतापी राजा कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था? कनिष्क। और कनिष्क जो है कब गद्दी पर बैठा? तो 78 ईस्वी में कनिष्क गद्दी पर बैठा। और जब ये गद्दी पर बैठा तो उस समय को ही हम क्या बोलते हैं? शक संवत बोलते हैं। तो याद रखिए शक संवत 78 ईस्वी, याद रखिएगा शक संवत कब से? 78 ईस्वी से शक संवत कहलाता है। कनिष्क के शासनकाल में ही बौद्ध धर्म की चौथी संगीति हुई थी, ये आप सभी जानते हैं। यहाँ पर हमने जो लेक्चर इससे पहले हैं उसमें हमने ये बात की थी कि बौद्ध धर्म की जो video है उसको आप जाकर के देख सकते हैं, कंप्लीट वहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है। याद रखिएगा कनिष्क के समय जो चौथी संगीति हुई थी वह कहाँ पर हुई थी? तो नाम याद रखिए कुंडलवन में। कुंडलवन जो है एक जगह है जो कि अब कश्मीर में है। तो कनिष्क के समय में चौथी बौद्ध संगीति हुई थी कुंडलवन में, यानी कि जो वर्तमान में कश्मीर है। और जब ये संगीति हुई थी तो उसके अध्यक्ष रहते थे, तो ये किसकी अध्यक्षता में हुई? वसुमित्र की अध्यक्षता में ये चौथी संगीति हुई। और वसुमित्र कौन थे? एक बौद्ध विद्वान थे, उन्हीं के अध्यक्षता में ये संगीति कंप्लीट हुई थी। और कनिष्क जो है वो किसका अनुयायी था? ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा बार आ चुका है। तो कनिष्क जो है वो बौद्ध धर्म का अनुयायी था और बौद्ध धर्म महायान और हीनयान दो शाखाओं में बटा था, तो उनमें से जो कनिष्क था वो महायान शाखा का अनुयायी था। कनिष्क के दरबार में राजवैद्य कौन था? इसको याद रखिए। कनिष्क के दरबार में राजवैद्य चरक था और चरक के द्वारा जो लिखी गई पुस्तक थी उसका नाम था चरक संहिता। तो कनिष्क के दरबार में राजवैद्य का नाम क्या है? चरक, और चरक के द्वारा लिखी गई पुस्तक चरक संहिता। कनिष्क को और किन नामों से जाना जाता है? तो इन इसके नाम याद रखिएगा। कनिष्क को ही दूसरा अशोक कहा जाता है और कनिष्क को देवपुत्र भी कहा जाता है और कनिष्क को कैंसर भी कहा जाता है। तो ये नाम इनके याद रखिएगा, दूसरा अशोक, देवपुत्र और कैंसर। भारत का आइंस्टीन किसे कहा गया? बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? तो भारत का आइंस्टीन कहा जाता है नागार्जुन को। और नागार्जुन ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था माध्यमिक सारिका। माध्यमिक सारिका नाम की पुस्तक किसकी है? तो माध्यमिक सारिका नाम की पुस्तक है नागार्जुन की, और नागार्जुन को ही भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। और कनिष्क के दरबार में कौन रहते थे? तो कनिष्क के दरबार में नागार्जुन और अश्वघोष ये दोनों रहते थे और नागार्जुन को ही भारत का आइंस्टीन कहा जाता है और इनकी पुस्तक का नाम माध्यमिक सारिका है।
अश्वघोष नाम का जो व्यक्ति थे उनकी पुस्तक का नाम याद रखिए सौंदरानंद, सरिपुत्र प्रकरण और बुद्ध चरित था। ठीक है, ये तीन बुक इन्होंने लिखी थी, जिसमें से बुद्ध चरित्र को क्या कहा जाता है, बौद्धों का रामायण कहा जाता है। तो याद रखिए यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है कि बौद्धों का रामायण किस पुस्तक को कहा जाता है, तो बौद्धों का रामायण कहा जाता है बुद्ध चरित पुस्तक को। और बुद्ध चरित पुस्तक किसकी है, तो बुद्ध चरित पुस्तक है अश्वघोष की। और अश्वघोष कहाँ पर रहते थे, अश्वघोष कनिष्क के दरबार में रहते थे, याद रखिएगा। किसके साथ रहते थे, नागार्जुन के साथ। और नागार्जुन कौन है, भारत के आइंस्टीन। और इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था माध्यमिक सारिका। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट में नागार्जुन ने कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया था, तो नागार्जुन ने एक सिद्धांत दिया था जिसका नाम था सापेक्षता का सिद्धांत, और इसी सिद्धांत के आधार पर इनको भारत का आइंस्टीन बोला गया था। कनिष्क की मृत्यु कब हुई थी, तो कनिष्क की मृत्यु हुई थी 102 ईस्वी में। और कुषाण वंश का अंतिम शासक का नाम याद रखिए वासुदेव। वासुदेव कुषाण वंश का अंतिम शासक रहा। और कुषाण वंश में किन शैली का निर्माण हुआ, तो याद रखिए एक तो गांधार शैली और दूसरी है मथुरा शैली। इन दोनों शैली का जो निर्माण हुआ यानी कि उदय हुआ, ये कुषाण वंश के द्वारा किया गया। एक क्वेश्चन है जो आपको लूसेंट में नहीं मिलता कि रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले कहाँ पर हुआ था, तो रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले चीन में हुआ था। इस बात को आप नोट कर लीजिए। अब इसके बाद हम देखते हैं कुषाण वंश के बाद आए गुप्त साम्राज्य। तो यहाँ से गुप्त वंश की शुरुआत होती है। तो सबसे पहला क्वेश्चन गुप्त साम्राज्य का कि इसका उदय कहाँ से हुआ था, तो याद रखिए गुप्त साम्राज्य का उदय तीसरी शताब्दी के अंत में प्रयाग के निकट जो कौशाम्बी है वहाँ से माना जाता है। तो गुप्त साम्राज्य के लोग कहाँ के थे, कौशाम्बी में थे, यानी कि ये साम्राज्य कौशाम्बी से चला। और संस्थापक कौन थे, श्री गुप्त। संस्थापक थे गुप्त साम्राज्य के श्री गुप्त। लेकिन वास्तविक अगर संस्थापक की बात करें तो वास्तविक संस्थापक माना जाता है चंद्रगुप्त को, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम को। तो यहाँ पर संस्थापक की बात करें तो श्री गुप्त हैं और इनका शासनकाल 240 ईस्वी से 280 ईस्वी तक रहा। ईसा पूर्व नहीं है, ईस्वी है, ठीक है। 240 ईस्वी से 280 ईस्वी तक इनका शासनकाल रहा। और चंद्रगुप्त प्रथम जो थे उनकी उपाधि महाराजा अधिराज थी। क्या थी? महाराजा अधिराज। और ये पंजाब में फेमस थे, याद रखिएगा। चंद्रगुप्त प्रथम की उपाधि महाराजाधिराज थी और उनका जो फेमस स्थान था, यानी कि जहाँ पर वो फेमस थे, वो था पंजाब। श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी घटोत्कच था, जिसका शासनकाल 280 से 320 ईस्वी तक रहा। 280 से 320 ईस्वी तक इसका शासनकाल रहा था। गुप्त वंश का प्रथम महान सम्राट चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है। तो गुप्त वंश का प्रथम महान सम्राट माना जाता है चंद्रगुप्त प्रथम को। और चंद्रगुप्त प्रथम गद्दी पर कब बैठा? 320 ईस्वी में। इसका मतलब ये है कि जो श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी घटोत्कच था, उसके बाद यानी कि 320 ईस्वी के बाद चंद्रगुप्त प्रथम गद्दी पर बैठा। और चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह किससे हुआ था? तो याद रखिए, चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह लिच्छवी राज्य की जो राजकुमारी थी, जिसका नाम था कुमार देवी। क्या नाम था? कुमार देवी। तो उससे इसका विवाह हुआ चंद्रगुप्त प्रथम का। और ध्यान दीजिए कि काशी प्रसाद जायसवाल के अनुसार जो गुप्त साम्राज्य के लोग थे उनको कहा गया कि वे जाट थे। क्या कहा गया? वे कौन थे? जाट थे। लेकिन दूसरे राय चौधरी के अनुसार, जो राय चौधरी थे उनके अनुसार कहा गया कि गुप्त साम्राज्य के लोग कौन थे? ब्राह्मण थे। कौन थे? ब्राह्मण। गौरी शंकर ओझा के अनुसार गुप्त साम्राज्य के लोग क्षत्रिय थे और एलन एवं अल्टेयर के अनुसार गुप्त साम्राज्य के लोग वैश्य थे। तो यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है कि वे कौन व्यक्ति थे जिनके अनुसार गुप्त साम्राज्य के लोगों को वैश्य कहा गया? एलन एवं अल्टेयर। क्षत्रिय किसके अनुसार कहा गया? गौरी शंकर और ओझा के अनुसार। ब्राह्मण किसके अनुसार कहा गया? राय चौधरी के अनुसार। और गुप्त साम्राज्य के लोगों को जाट किसके अनुसार कहा गया? काशी प्रसाद जायसवाल के अनुसार। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद उनका उत्तराधिकारी कौन था? समुद्रगुप्त। कौन था? समुद्रगुप्त। और समुद्रगुप्त गद्दी पर कब बैठा? 335 ईस्वी में समुद्रगुप्त गद्दी पर बैठा। तीन और समुद्रगुप्त जो है आर्यव्रत के नौ शासकों को पराजित करके और दक्षिणावर्त के बारह शासकों को पराजित करके इस विजय के कारण भारत का नेपोलियन कहे गए। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? याद रखिए समुद्रगुप्त को, क्योंकि इन्होंने आर्यवर्त के नौ शासकों और दक्षिणावर्त के बारह शासकों को हराया था। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि जो है वो हरिषेण था, इसको आप याद रखिएगा। ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? हरिषेण। और भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को ही कहा जाता है। और समुद्रगुप्त के जो दरबारी कवि थे हरिषेण, इनका एक अभिलेख था जिसको कहा गया इलाहाबाद प्रशस्ति लेख। इलाहाबाद प्रशस्ति लेख या फिर प्रयाग प्रशस्ति लेख भी कहते हैं। समुद्रगुप्त किसकी पूजा करता था? तो भगवान विष्णु की पूजा समुद्रगुप्त के जो है शासनकाल में होती थी, यानी कि समुद्रगुप्त भगवान विष्णु का परम भक्त था। और इनकी उपाधि अश्वमेघकर्ता, क्या है? अश्वमेघकर्ता के नाम से जानी जाती है। और समुद्रगुप्त जो है संगीत प्रेमी था, क्योंकि जो इन्होंने सिक्के चलाए थे उस पर समुद्रगुप्त की वीणा बजाती हुई मूर्ति मिली थी, तो इसलिए माना जाता है कि समुद्रगुप्त जो हैं वो संगीत प्रेमी थे। तो यहाँ पर लिखा भी गया है कि समुद्रगुप्त द्वारा चलाए गए सिक्के ऐसे थे जिन पर इनकी वीणा बजाती हुई मूर्ति मिली थी, और इसी से ये पता चलता है कि संगीत प्रेमी इस, इस, कौन थे? समुद्रगुप्त थे। बहुत ज़्यादा संगीत प्रेमी इनको माना गया। समुद्रगुप्त की एक उपाधि और थी जिसको आप याद रखेंगे, विक्रमंक। विक्रमंक इनकी उपाधि थी जिनको समुद्रगुप्त को नाम दिया गया, और जिसे हम जो मतलब है विक्रमंक का, उसे क्या बोला जाएगा? कविराज भी बोला जाता है। तो समुद्रगुप्त की उपाधि विक्रमंक, जिसको कविराज बोला गया। समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी की बात करें तो चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय को समुद्र का, समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी माना जाता है। कुछ नोट पॉइंट हैं जो आपको याद रखने ही हैं। इनके जो पॉइंट यहाँ पर दिए गए हैं ये पॉइंट क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा? ये तो आपने देख लिया कि भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा गया, लेकिन ये कहा किसने था? उनका नाम था विंसेंट स्मिथ। विंसेंट स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा, क्योंकि भारत का नेपोलियन इसलिए कहा गया, इन्होंने नौ शासकों को हराया था और वो नौ शासक कौन थे? आर्यवर्त के, और बारह शासक थे दक्षिणावर्त के। इसलिए विल, विंसेंट स्मिथ ने इनको समुद्रगुप्त को नेपोलियन कहा। किसका? भारत का नेपोलियन।
और प्रयाग प्रशस्ति लेख यानी कि इलाहाबाद प्रशस्ति लेख कहाँ का है? ये इलाहाबाद का है, यानी कि प्रयागराज का है। और निर्माण किसने कराया था? तो प्रयाग प्रशस्ति लेख का निर्माण कराने वाले कौन हैं? अशोक। किसको कहा जाता है? अशोक को कहा जाता है। और बाद में ये इलाहाबाद से कहाँ पर लाया गया? बाद में अकबर के द्वारा इसको कौशाम्बी में स्थापित कर दिया गया। प्रशस्ति लेख की रचना किसने की थी? तो प्रशस्ति लेख की रचना की थी हरिषेण ने और निर्माण कराया था अशोक ने। और किस शैली में ये प्रशस्ति लेख लिखा हुआ था? तो चंपू शैली में ये प्रशस्ति लेख लिखा हुआ था। इसको आप याद रखेंगे कि प्रशस्ति लेख की शैली क्या थी? चंपू शैली। समुद्रगुप्त की दक्षिण विजय को क्या कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त की दक्षिण विजय को धर्म विजय के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिए, धर्म विजय। गया में बौद्ध मठ बनाने के लिए मेघवर्मन ने किसकी अनुमति ली थी? तो याद रखिएगा, जो गया में बौद्ध मठ बनाया गया था वो किसने बनवाया? मेघवर्मन ने। और मेघवर्मन ने इसको बनाने के लिए किससे अनुमति मांगी? समुद्रगुप्त से इसकी अनुमति मेघवर्मन ने मांगी थी। मेघवर्मन कहाँ का राजा था? तो मेघवर्मन राजा था श्रीलंका का। ठीक है, तो मेघवर्मन कहाँ का राजा था? श्रीलंका का राजा था, जिसने गया में बौद्ध मठ बनाने की अनुमति समुद्रगुप्त से मांगी थी। समुद्रगुप्त ने अपना विजय अभियान कितने चरणों में पूरा किया? तो समुद्रगुप्त ने अपना विजय अभियान पूरा किया था पांच चरणों में। ये चरण याद रखिएगा कि पांच चरण हैं जिसने जो विजय अभियान है समुद्रगुप्त ने पांच चरणों में पूरा किया। तो समुद्रगुप्त के दो बेटे थे, कौन-कौन? तो एक थे रामगुप्त जो इनके बड़े बेटे थे, और दूसरे थे चंद्रगुप्त द्वितीय जिनकी उपाधि विक्रमादित्य मानी जाती है। तो रामगुप्त की पत्नी कौन थी? ध्रुव देवी थी। और रामगुप्त की मृत्यु के बाद ध्रुव देवी का विवाह किससे हो गया था? चंद्रगुप्त द्वितीय से। चंद्रगुप्त द्वितीय से बाद में इनका विवाह हो गया था। अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कौन सा चीनी यात्री था जो भारत आया था? तो नाम था फाहियान। फाहियान जो है ऐसा चीनी यात्री था जो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। चंद्रगुप्त द्वितीय की उपाधि अगर आपको याद हो तो आप देख सकते हैं, पहली है विक्रमादित्य, दूसरी है विक्रमांक, तीसरी है देवगुप्त, चौथी है इनकी देवराज, और पांचवी उपाधि को नाम याद रखिएगा देवश्री भी इनको कहा जाता था। ये इनके उपनाम भी माने जाते हैं। तो चंद्रगुप्त द्वितीय की उपाधि विक्रमादित्य, विक्रमांक, देवगुप्त, देवराज और देवश्री। और इनको एक और कहा जाता था शक विजेता, और एक याद रखिए परम भागवत भी इनको कहा जाता था। तो ये सारे इनके उपनाम हैं, इनकी उपाधि है, इनको याद रखिएगा। इनको शक विजेता क्यों कहा गया? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने शक राजा को हराया था, इसलिए शक विजेता कहा गया। और शक विजेता जिस राजा के हराने के उपलक्ष्य में इसको कहा गया, उनका नाम था रुद्र सिंह तृतीय। रुद्र सिंह तृतीय राजा कौन थे? शक राजा थे, जिस, जिसको चंद्रगुप्त द्वितीय ने हराया और एक उपाधि प्राप्त की शक विजेता। और इनकी एक और उपाधि भाग, परम भागवत, परम भागवत नाम की उपाधि भी किसकी उपाधि है? चंद्रगुप्त द्वितीय की उपाधि है। अब याद रखिए चंद्रगुप्त द्वितीय ने कितने अश्वमेध यज्ञ कराए? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने चार अश्वमेध यज्ञ कराए थे, इसको आप याद रखिएगा, चार अश्वमेध यज्ञ। चंद्रगुप्त द्वितीय की जो उपाधि थी वो हमने देख ली। तो चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी की बात करें तो चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कुमार गुप्त प्रथम है। कौन है? कुमार गुप्त प्रथम। और कुमार गुप्त प्रथम को गोविंद गुप्त के नाम से भी जाना जाता है। क्या नाम है? गोविंद गुप्त। और याद रखिएगा जो गोविंद गुप्त है यानी कि कुमार गुप्त है, उनका शासनकाल 415 ईस्वी से चार सौ चौवन ईस्वी तक रहा। कब तक? 415 ईस्वी से चार सौ चौवन ईस्वी तक रहा। याद रखिएगा जो नालंदा विश्वविद्यालय है बिहार में, उसकी स्थापना किसने की थी? तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना याद रखिए कुमार गुप्त के द्वारा की गई थी। कि, किसके द्वारा? कुमार गुप्त के द्वारा, जो चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी था। तो याद रखिए कुमार गुप्त, और इन्हीं को हम कहते हैं गोविंद गुप्त, याद रखिएगा। अब देखिए जो नालंदा विश्वविद्यालय है वो कहाँ पर है, सभी को पता है, बिहार में है। और कुमार गुप्त की उपाधि कौन-कौन सी थी? तो इनको पहली उपाधि मिली श्री महेंद्र और दूसरी उपाधि मिली महेंद्रादित्य की। तो इनकी उपाधि को आप याद रखिए। नेक्स्ट में हम बात करते हैं कि कुमार गुप्त के समय में सबसे अधिक अभिलेख मिले थे, पर उनमें से दो अभिलेख यहाँ पर हैं जो काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। सबसे पहला विलसण अभिलेख, सबसे पहला अभिलेख विलसण अभिलेख, और दूसरा अभिलेख है मंदसौर अभिलेख। मंदसौर अभिलेख को आप याद रखेंगे तो साथ में इनकी जो रचना हुई थी उसको याद रखिए। मंदसौर अभिलेख की रचना की थी वत्स भट्टी ने। वत्स भट्टी ने मंदसौर अभिलेख की रचना की थी, इसको आप याद रखेंगे। बात करते हैं कुमार गुप्त के बाद उनका उत्तराधिकारी कौन था, नाम रखिए स्कंद गुप्त, इसको आपको याद रखना होगा कि कुमार प्रथम के बाद स्कंद गुप्त इनके उत्तराधिकारी रहे और इनका शासन जो स्कंद गुप्त थे वो 455 ईस्वी से चार सौ सड़सठ ईस्वी तक रहा। 455 से चार सौ सड़सठ ईस्वी तक स्कंद गुप्त का शासनकाल रहा और स्कंद गुप्त ने गिरनार पर्वत पर जो स्थित सुदर्शन झील है उसका पुनः निर्माण कराया था। किसने? समुद्रगुप्त ने। तो जो पुनः निर्माण कराया उस झील का नाम क्या था? सुदर्शन झील। और सुदर्शन झील के बारे में हमने लास्ट वीडियो में एक पूरा लेक्चर वहां पर जितने क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी वहां पर देखे थे। आप उस वीडियो को देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाकर के उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। लास्ट में एक क्वेश्चन और बन सकता है कि स्कंदगुप्त ने किसको सौराष्ट्र का गवर्नर नियुक्त किया था? तो वो कौन व्यक्ति थे जिसको स्कंदगुप्त के द्वारा सौराष्ट्र का गवर्नर नियुक्त किया गया? उसका नाम था पर्णदत्त। क्या नाम था? पर्णदत्त इसका नाम था। नेक्स्ट में देखिए स्कंदगुप्त की उपाधि कौन-कौन सी थी? तो स्कंदगुप्त की उपाधि याद रखिए देवराय और शक्रादित्य। देवराय और शक्रादित्य स्कंदगुप्त की उपाधि मानी जाती है। और स्कंदगुप्त का शासनकाल ही था जब भारत पर हूणों के आक्रमण हुए। तो भारत पर हूणों के आक्रमण जब हुए थे उस समय पर भारत में किसका शासनकाल था? तो स्कंदगुप्त का शासनकाल था जब भारत पर हूणों के आक्रमण हुए थे। हूणों के आक्रमण का उल्लेख किस अभिलेख में मिलता है? तो हूणों के आक्रमण का अभिलेख मिलता है भीतरी स्तंभ अभिलेख में। किसमें? भीतरी स्तंभ अभिलेख में। हूणों के प्रमुख को क्या कहा जाता था? यानी कि जो उनके प्रमुख होते थे उनको कहा जाता था मिहिर कुल। क्या कहा जाता था? मिहिर कुल। तो हूणों के प्रमुख को मिहिर कुल बोला जाता था और जो हूण वंश के लोग थे उनको कहा जाता था म्लेच्छ। म्लेच्छ उनको बोला जाता था। तो इस शब्द को आप याद रखेंगे। एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, काफ़ी ज़्यादा बार बनता है कि गुप्त साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? गुप्त साम्राज्य का अंतिम शासक था भानुगुप्त। क्या नाम था? भानुगुप्त। तो यहाँ पर आपने देखा कि कितने ज़्यादा क्वेश्चन हमने एक एक पॉइंट वाइज यहाँ पर देखे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे ऐसी ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंच सके। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।